हे फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? होप आप सभी ठीक और अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज फिर से मैं आपके लिए एक और नया टॉपिक लेके आया हूँ और इस टॉपिक का नाम है neoclassical approach to welfare economics और neoclassical theory to welfare economics. Most important theory है, मोस्ट इंपॉर्टेंट अप्रोच है। तो चलो इस अप्रोच को डिस्कस करते हैं। ये अप्रोच, ये थ्योरी कब इमर्ज्ड कब हुई? लेट नाइनटीथ सेंचुरी में और अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी के बीच में ये थ्योरी जो है डेवलप हुई है। उन्नीसवीं और बीसवीं सदी के बीच में ये थ्योरी डेवलप हुई है। और प्राइमरली कौन से इकोनॉमिस्ट, कौन से थिंकर के साथ एसोसिएटेड है? तो मेजरली तीन इकोनॉमिस्ट हैं। कौन कौन से? अल्फ्रेड मार्शल, ए सी पिगू और पैरिटो। ठीक है, तो ये तीन इकोनॉमिस्ट हैं, इन्होंने ही neoclassical approach to welfare economics दी है। ठीक है, तो क्या क्या की फीचर है neoclassical approach to welfare economics की, इनको डिस्कस करते हैं। ठीक है, इनका भी मानना था कि यूटिलिटी मैक्सिमाइजेशन, ये की फीचर है किसका? Neoclassical approach to welfare economics का। इन इकोनॉमिस्ट का मानना था और इन्होंने स्ट्रॉन्ग एम्फेसिस दिया है किस पे? इंडिविजुअल यूटिलिटी के मैक्सिमाइजेशन पे। और इनका मानना था कि इसी से क्या होगा, वेलफेयर होगी समाज की और इंडिविजुअल की। और इंडिविजुअल जो होगा, इन्होंने अज्यूम किया था कि वो रैशनल होना चाहिए, जो क्या करने वाला होना चाहिए कि अपनी चॉइसेस और यूटिलिटीज़ को मैक्सिमाइज करने वाला होना चाहिए। तो एग्रीगेट ऑफ सोशल वेलफेयर कहाँ से हमें मिलेगी? जब हम सम करेंगे इंडिविजुअल यूटिलिटीज़ को, ठीक है, इंडिविजुअल वेलफेयर को, तभी हमें क्या मिलेगी? Social welfare. सेकंड फीचर क्या है? Market failure and government intervention. तो नियो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट जो हैं मार्केट मैकेनिज्म पे तो फोकस देते ही देते हैं, बट साथ में गवर्नमेंट की इंटरवेंशन पे भी फोकस देते हैं। इनका मानना था कि मार्केट जो फोर्सेस हैं उनकी वजह से क्या होता है कि फेल भी हो जाती है, कई केसेस में मार्केट फेल हो जाती है, अचीव एफिशिएंट जो आउटकम लानी थी उसने, जहाँ पे डिमांड एंड सप्लाई इंटरसेक्ट होते हैं, जहाँ पे नहीं हो पाते, तो उस वजह से क्या होता है, मार्केट फेल हो जाती है, चाहे वो एक्सटर्नलिटीज़ की वजह से हो, मार्केट पावर मोनोपोली की वजह से हो, या इम्परफेक्ट कंपटीशन की वजह से हो, या पब्लिक गुड्स की वजह से हो। तो इस वजह से क्या हो जाता है, इन सभी केसेस में गवर्नमेंट की इंटरवेंशन मस्ट हो जाती है, ताकि वो क्या करे कि जो मार्केट फेलियर्स हैं उनको करेक्ट करे और इम्प्रूव करे सोशल वेलफेयर को। ठीक है, तो ये था second feature, government intervention. Third feature क्या है neoclassical approach to welfare economics का, वो क्या है? Cost benefit analysis. तो नियो क्लासिकल इकोनॉमिक्स क्या कहती है, यह डिपेंडेंट किस पे है? कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस पे, ताकि जो भी पॉलिसीज़ हैं, प्रोजेक्ट्स हैं, उनकी डिज़ायरेबिलिटी को चेक और इवेल्युएट करने के लिए किसका एनालिसिस मस्ट हो जाता है, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस का।
ताकि इसमें कंपेयर की जाए कॉस्ट और बेनिफिट्स जो डिफरेंट कोर्स ऑफ एक्शन हो, जिसमें पता लगे कि इसकी वजह से कोई भी पॉलिसी है या प्रोजेक्ट है, इसकी वजह से जो सोशल वेलफेयर है या इसके ऊपर इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है, तो वो भी पता लगता है किससे, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस से। ये भी मानना था किसका, नियो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट का और Neoclassical Approach का। फोर्थ फीचर क्या है, एफिशिएंसी इक्विटी ट्रेड ऑफ। ठीक है, एफिशिएंसी किस वजह से होगी, जब ऑप्टिमल एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज और ऑप्टिमम यूज ऑफ रिसोर्सेज होगा, और इक्विटी कब आएगी, जब डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो जस्टिसेबल होगा, ठीक है, और इक्विटेबल होगा। तो ये भी मानना था किसका, Neoclassical इकोनॉमिस्ट का। इनका मानना था कि एफिशिएंसी और इक्विटी के बीच में एकदम साथ-साथ उसको मिला के चलना है, ठीक है, एफिशिएंसी तो लानी ही लानी है, बट इक्विटी भी लानी है इकोनॉमी में, जिस वजह से क्या होगा, सोशल वेलफेयर होगी। नेक्स्ट फीचर कौन सा है, market oriented solution. Neoclassical approach क्या बोलती है, ये फेवर करती है मार्केट ओरिएंटेड सोल्यूशन को और मार्केट मैकेनिज्म को, ठीक है, ताकि जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनको सॉल्व आउट किया जाए, ठीक है। और इन्होंने वेल फंक्शनिंग मार्केट को तो दिया ही दिया फोकस है, कंपटीशन और प्रॉपर्टी राइट को भी बहुत ज़्यादा फोकस दिया है, जिस वजह से क्या होगा कि एफिशिएंसी और वेलफेयर बढ़ेगी, बट साथ में इन्होंने गवर्नमेंट इंटरवेंशन को भी मेन फोकस रखा है, ताकि जो भी मार्केट फेलियर हो उसको करेक्ट करने के लिए, ठीक है, मेजर रोल किसका रहेगा, सरकार का रहेगा। तो कंक्लूजन के तौर पे हम बोल सकते हैं कि जो neoclassical approach welfare economics की है वो किस पे बिल्ट हुई है, क्लासिकल इकोनॉमिक्स पे, ठीक है, और साथ में इसने मॉडर्न इकोनॉमिक थ्योरी को भी एनालाइज किया है, ठीक है, और एम्फेसाइज किस पे किया है इन्होंने, इंडिविजुअल प्रेफरेंसेस को, मार्केट एफिशिएंसी को और रोल ऑफ गवर्नमेंट इंटरवेंशन को, ताकि क्या हो, जो सोशल वेलफेयर हो वो प्रमोट हो सके, ठीक है। ये थ्योरी भी यहाँ ख़त्म होती है। आपको ये theory neoclassical approach to welfare economics कैसी लगी? अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें इसको अपने फ्रेंड के साथ। और अगर अभी भी आपने हमारे चैनल INDEPTH को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें। और फर्दर अपडेट के लिए आप हमारे साथ Telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। धन्यवाद। Thank you, thank you for watching this video.